मक्खियों और शहद की कहानी। एक घर के किचन में शहद का जार रखा हुआ था, जिसमें मीठा शहद भरा हुआ था। एक दिन वह जार गिरकर टूट गया और उसमें से भरा शहद फर्श पर फैला गया। मक्खियों ने जब इतना सारा शहद देखा तो लालच में शहद पर जा बैठी और शहद खाने लगी। उन्हें मज़ा सा रहा था और वे बड़ी खुश थी। बड़े दिनों बाद उन्हें ऐसे मीठे शहद का स्वाद चखने को मिला था। उन्होंने जी भरकर शहद खाया। कुछ देर में जब उनका पेट भरा तो वे उड़ने को हुई, लेकिन वे पूरी तरह से शहद में लथपथ हो चुकी थी। उनके पैर और पंख तरल और चिपे चिपके शहद में चिपक गए थे और अब उड़ पाने उनके लिए नामुमकिन हो चुका था। मक्खियों ने उड़ने का बहुत प्रयास किया, लेकिन सारे प्रयास व्यर्थ रहे और वे सभी वही शहद में चिपकर मर गए। सीख: कभी-कभी थोड़े समय का सुख मुसीबत का कारण बन जाता है। कई बार तो प्राणों पर बन आती है। इसलिए ऐसे क्षणिक सुख के झांसे में ना आए और जीवन में सोच समझकर ही आगे बढ़े, लालच से बचें।
नमस्कार दोस्तों, पूरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो यदि पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हाँ दोस्तों, सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। एक बार फिर से आपका धन्यवाद। जय हिंद।